Hello everyone, welcome back to my new video. तो जी देखिए फ्रेंड्स, ये लिए हैं मैंने दो शॉपिंग बैग और एक मैंने ली है बेडशीट जो कि कॉटन की है। वो कई जगह से, जैसे कॉटन की बेडशीट देखिए कई जगह से फट जाती हैं तो हम उस ओल्ड बेडशीट का यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स ये दोनों मैंने लिए हैं और मैंने लिया है एक जो हमारा पॉलीथीन आता है ट्रांसपेरेंट, तो हम उसका यूज़ करेंगे। तो शॉपिंग बैग, बेडशीट और देखिए पॉलीथीन। और फ्रेंड्स मैंने चैनल पे काफ़ी वीडियो भी बेडशीट को लेकर डाली हुई है, आपने नहीं देखी तो ज़रूर वॉच करना। तो जी चलिए करते हैं स्टार्ट। तो फ्रेंड्स इस तरह ये कैरी बैग जैसे हस्बैंड शूज़ लेकर आए थे तो बिल्कुल न्यू ही थे, तो देखिए अच्छे हैं, सुंदर थे येलो कलर में और मेरी आप बेडशीट के साथ भी देखिए मैच कर रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इनको मैं दो मेरे पास हैं ये शॉपिंग बैग और इनको चार हिस्सों में काटेंगे। देखिए दो एक बैग के हो गए और दो एक, तो टोटल ये फोर पीस हो गए। तो इस तरह फ्रेंड्स एक रिक्टेंगल पीस हमने तैयार किया है, तो चार रिक्टेंगल पीस इस तरह के हमारे हो चुके। तो ये देखिए जी, और फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक देखना तो ही आपको पता लगेगा कि हमने क्या बनाया है। तो अब फ्रेंड्स देखिए ये डाइनिंग टेबल का मेरे पास ये जो ट्रांसपेरेंट आता है कवर, तो ये वो है, फटा हुआ था तो मैंने उसको अच्छा अच्छा निकाल लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स इसके भी मैंने चार हिस्से ले लिए हैं, जो हमारा पॉलीथीन है ट्रांसपेरेंट। और अब देखिए फ्रेंड्स मैं ये बेडशीट है तो इसको मैं देख रही हूँ कहाँ से ये फटी हुई है। तो देखिए इधर से, और ये बच्चों की बेडशीट थी, खूब अच्छी थी फ्रेंड्स, बहुत मैंने इसको बिछाया है, तीन चार साल हो गए इसको लिए हुए और डेली मैं इसको चार पाँच दिन बाद इसको बिछा लेती थी। और बच्चों के रूम में ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगी थी जब मैंने इसको ख़रीदा था। और देखिए अब भी ऐसे होता है फ्रेंड्स, ओल्ड cloth होते हैं, ओल्ड बेडशीट होती हैं, हमें फेंकने का मन नहीं करता। ये सोचते हैं कि इसका क्यों ना कुछ ना कुछ और बनाया जाए और इसको लॉन्ग लंबी चलाई जाए। तो इधर देखिए जी, ये मेरे पास फटा हुआ एक कवर था बच्चों के ब्लेज़र का स्कूल के। तो देखिए ये भी काफ़ी पुराना है और ये मूसा सा भी पड़ा है, मैं इसको निकाल कर लेकर आई हूँ क्योंकि अक्सर मैं चीज़ें घेरने से पहले देखिए सोच कर उठा कर एक बार मैं रख देती हूँ। तो फ्रेंड्स इसकी ये भी एक तरह का शॉपिंग बैग जैसा ही स्टफ़ है इसका, देखिए। तो इसमें बच्चों के स्कूल के ब्लेज़र वगैरह आते हैं। तो इसकी मैं डेढ़ डेढ़ इंच की हम स्ट्रिप्स कर लेंगे ब्लैक। तो ये सारा बस फ्रेंड्स एक बार कटिंग कर लेते हैं, उसके बाद हम स्टिचिंग करेंगे। तो जी टोटल थ्री पार्ट हो गए, नीचे रख लिया है शॉपिंग बैग, ऊपर इसके आ गया है हमारे ये जो बेडशीट का कपड़ा काटा है हमने रेक्टेंगल शेप में, और इसके ऊपर आ गई है ये पन्नी जो हमारी ट्रांसपेरेंट जो हमने काटी है। तो टोटल थ्री पीस हो गए। तो जी अब चलिए करते हैं स्टार्ट। फ्रेंड्स इनको करनी है स्टिचिंग, तीनों को अच्छे से कर लीजिए। अगर आपको ये तीनों हिलजुल हो रही है तो फ्रेंड्स आप इनको अच्छे से पिनअप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए जी, अब मैं इनको धीरे धीरे बस फ्रेंड्स ऐसे देखिए चारों ओर से अच्छे से स्टिच कर लेंगे ताकि ये तीनों पीस हमारे अच्छे से अटैच हो जाए। तो ये देखिए जी, अब बस ये राउंड पूरा मैं इसका कंप्लीट कर दूंगी। और देखिए फ्रेंड्स, कितनी चाहे कितनी मर्जी हमारी बेडशीट है, Old cloth है, फट जाएं, घिस जाएं, बट देखिए उनका कईयों का तो बिल्कुल ही रंग नहीं जाता। अब इसमें देखिए छोटा भीम वाली ये बेडशीट है, कितनी सुंदर लग रही है। देखिए छुटकी है, ढोलू बोलू दिख रहे हैं, लड्डू लिए हुए। तो देखिए इन चीज़ों का कुछ ना कुछ होम डेकोर या किचन से रिलेटेड बनाते हैं तो फ्रेंड्स वो चीज़ हमारी बहुत ही ज़्यादा सुंदर बनती है, एकदम न्यू लुक आता है। तो जी मैंने चारों तरफ से स्टिच कर लिया है। अब जो हमने स्ट्रिप्स काटी है उनको इसकी देखिए बैक साइड में जहां हमने नीचे ये हमारा शॉपिंग बैग लगाया है, उधर से बस स्ट्रिप्स को ऐसे अटैच करते जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, और स्ट्रिप्स काफ़ी लंबी लंबी हमारी फटे हुए उससे कवर से निकल चुकी थी। तो ये देखिए आउटिंग के लिए ये मैं जब चीज़ को देती हूँ तो वो हमेशा ही डार्क शेड होती है, तो वो एकदम उठकर आती है, बहुत सुंदर लगती है। तो पिछली वीडियो में फ्रेंड्स हमने बनाए थे ट्रांसपेरेंट यही लगाकर पॉलीथीन, देखिए कुछ होम से किचन से रिलेटेड मैंने तीन चार चीज़ें बनाई थी। तो उसमें ब्राउन कलर की पाइपिंग लगाई थी जो कि बहुत सुंदर लग रही थी लाइट शेड के कपड़े पे। तो अब मैं इधर देखिए हम ब्लैक लगाएंगे। बस फ्रेंड्स इसको उल्टा मैंने स्टिच किया है, उसको फिर सीधा करेंगे तो एक बहुत ही सुंदर कन्नी हमारी बन जाएगी जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो लाइट शेड की हमारी बेडशीट है, ऊपर ब्राउन या ब्लैक कन्नी अगर हम लगाएंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो देखिए फ्रेंड्स अब इसको आ, मैंने स्ट्रिप्स को सीधा कर लिया और फिर थोड़ा थोड़ा कपड़ा दबा कर देखिए एक राउंड कंप्लीट कर देंगे। तो देखिए जी कितना सुंदर एक हमारा ट्रांसपेरेंट एक देखिए मैट बनकर रेडी हो चुका है। इतना ही नहीं फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखिए कि आज मैं ये बनाने क्या जा रही हूँ। लास्ट में आपके मुंह से वाव ही निकलेगी कि बहुत ही ज़ीरो कॉस्ट में, ज़ीरो बजट में आइडिया है। हमारा, देखिए हमारा कुछ भी नहीं इन चीज़ों में लगता। हाँ जी, मेहनत ज़रूर थोड़ी सी लगती है तो वो तो फ्रेंड्स कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है तो थोड़ा सा स्ट्रगल तो हमें करना ही पड़ता है। तो जी बस फ्रेंड्स, इस तरह टोटल हमारे चार जो हमने पीस काटे हैं, चारों बस सेम वे से इसी तरह ही सेम ट्रिक से हम करेंगे। चारों को बस फ्रेंड्स इस तरह स्टिच कर लेंगे। देखिए किसी में कुछ बना हुआ है, किसी में कुछ बना हुआ है। तो जी फोर मेरे मैट है तो वो भी मैं आगे बताऊंगी कि मैंने किस काम के लिए, किस चीज़ के लिए बनाया है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, ये फ्रेंड्स ऐसे बन चुके हैं। देखिए इनको वॉश करने की डेली में ज़रूरत नहीं है। इनके ऊपर जो पन्नी चढ़ी है उस पर हम कोलिन मारेंगे तो ये हमारी बहुत ही सुंदर, देखिए बैक साइड भी इनकी कितनी प्यारी लग रही है, जहाँ से हमारा ये येलो हमने शॉपिंग बैग लगाया है। और कन्नी तो दोनों साइडों से ही जो पाइपिंग है बहुत सुंदर लग रही है। तो देखिए फ्रेंड्स, देखने में चार मैट हमारे बन चुके हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं। अब देखिए इनको कोई दाग लग जाता है, इनको हम डाइनिंग टेबल पे भी बिछा सकते हैं। अगर बच्चे खाना खाते हैं तो बेड के, बेड पे मैट के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा कोलिन मारकर कितने अच्छे से क्लीन हो जाता है, क्योंकि पन्नी की वजह से ट्रांसपेरेंट हमारी जो बेडशीट है वो दिख रही है, वो हमारा कपड़ा है वो दिख रहा है और देखिए क्लीन भी हो चुका है। और इधर देखिए फ्रेंड्स, ये भी इस तरह पिछली वीडियो में मैंने बनाया था, तो इसका भी बताती हूँ कि मैंने ये हमने किस चीज़ के लिए बनाया हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, बस हमारे टोटल चार पीस अच्छे से रेडी हो चुके हैं, कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में। तो जी आ जाइए, अब इधर बताती हूँ। मैंने आ, ये देखिए न्यू फ्रिज आया था दो चार दिन पहले, मैंने आपको बताया था, तो उसके मैंने मैट मंगाए थे, तो वो साढ़े तीन सौ या चार सौ की रेंज में पड़े टोटल फोर। तो जी इनकी कॉपी करके ही मैंने दूसरे फ्रिज के सेम डिटो देखिए बनाने की कोशिश की है फ्रेंड्स। तो मैंने फोर मैट बनाए हैं और एक हैंडल पकड़ने का वो हमने कवर बनाया है। तो देखिए फ्रेंड्स कितने सुंदर लग रहे हैं। ऐसा पता होता कि मैं घर पे बना सकती हूँ तो मैं अपने साढ़े तीन सौ रुपये भी ना खर्च करती। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इन पे कुछ भी देखने में सुंदर लग रहे हैं, कुछ भी हम रखेंगे तो वो हमारा आ, आ, हमारे देखिए ख़राब नहीं होंगे, जैसे घी तेल के बर्तन होते हैं। और अब बारी आती है जी जो हमने हैंडल पकड़ने वाला ये मैंने बनाया था ऑर्गेनाइज़र, ये देखिए यहाँ देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इससे भी ये मेरा हैंडल टूटा हुआ था पुराने फ्रिज का, तो वो भी हाइड हो गया। और देखिए वालकेनो लगाने की वजह से दोनों साइडों से अच्छे से चिपक जाएगा और कितनी अच्छी इसकी शेप आई है फ्रेंड्स। ये वीडियो भी मैंने चैनल पे अपलोड की हुई है, पिछली वीडियो तो आप देखना चाहो तो ज़रूर देखना। तो फ्रेंड्स देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इसके भी मैंने ये ब्राउन कन्नी लगाकर शॉपिंग बैग और कपड़े को अटैच कर कर बनाए थे। तो इस तरह देखिए फ्रेंड्स ये कितने अच्छे हमारे मैट और इस तरह के गोल भी मैंने काफ़ी बनाए हुए हैं। ये फ्रेंड ये रखने से ये होता है, अब जैसे ये चाशनी वाली कोई चीज़ें हैं और ये देखिए कपड़े का बनाया है, इसमें आटा चावल की थैली डाली हुई है। फ्रेंड्स इन चीज़ों को फ्रिज में रखते हैं तो जो हमारा फ्रिज है वो चिपचिपाहट, चिपचिपा नहीं होता और ये चीज़ें वॉशेबल होती है तो इनको हम इजीली वॉश कर सकते हैं। अक्सर हम सेल्फ पे रखते हैं, अपने डोंगे वगैरह होते हैं, कई कंटेनर ऐसे होते हैं जिनके नीचे ऑयल है या कुछ ना कुछ आटा वगैरह लगा होता है। तो ये चीज़ें देखिए फ्रेंड्स ज़ीरो बजट में हमारी बनकर रेडी होगी। तो I hope friends आपको आज का मेरा ये आइडिया फ्रिज मैट को लेकर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। मिलती हूँ एक और आइडिया नया लेकर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके फ्रेंड, बाय बाय।